Jai Hind. तो दोस्तों आज हम करने वाले हैं ये जो आपका ncert की एमसीक्यू सीरीज चल रही है, इसका class 6 का जो आपका सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ जो किताब है उसका चैप्टर नंबर 1 understanding diversity का एमसीक्यू हम देखेंगे। आंसर दीजिएगा। उससे पहले दोस्तों आप लोगों को एक ही चीज़ करनी है, Knowledge Castle को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा। चलिए कल जो मैंने आपसे हिस्ट्री के जो क्वेश्चंस पूछे थे उसका आंसर्स मैं आपको बता देता हूँ एक बार। चलिए हम वो देख लेते हैं। आइए हिस्ट्री के एक बार हम आंसर चेक करें। कल आपका पहला क्वेश्चन जो मैंने पूछा था आपसे, एक मिनट रुकिएगा। पहला क्वेश्चन हम आपसे पूछा था कि on which river bank were the cities developed about 2500 years ago. 2500 साल पहले किस नदी के किनारे आपको सिटीज़ वगैरह डेवलप्ड होती हुई दिखी थी। तो आंसर्स आप ऑप्शंस आपके पास ये थे। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है आपका ए गंगा, ठीक है, गंगा आपका करेक्ट आंसर। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, ज़्यादा टफ था नहीं। Which city was established on the banks of Ganga, तो इसका आंसर है आपका ए मगध। मगध एम्पायर आपका गंगा नदी के किनारे ही बना था, ठीक है। From where did the Iranians and Greek come, ठीक है, ईरानियंस और ग्रीक्स वगैरह जो थे ये कहाँ से आए थे, north west, north east, north south या नॉर्थ और नन ऑफ दीज। तो इनसा इसका आंसर होगा आपका ए नॉर्थ वेस्ट की तरफ से आए थे। अफगानिस्तान का जो पूरा एरिया होता था नॉर्थ वेस्ट, ये पूरा होते हुए आए थे ये। फिर था यहाँ पे where were the manuscripts written, manuscripts किस पे लिखी गई थी, तो ये भी आपको पता रहना चाहिए। ये पाम लीव्स जो होते हैं इस पे लिखी गई थी, मैन्युस्क्रिप्ट मैन्युस्क्रिप्ट्स लिखी गई थी, ठीक है। हिस्टोरियंस कितने, हु आर हिस्टोरियंस, कौन हिस्ट्री मतलब हिस्टोरियंस कौन होते हैं। सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल आंसर था, बहुत सिंपल था। हु स्टडी पास्ट, जो पास्ट की स्टडी करते हैं। प्रेजेंट फ्यूचर <laughs> प्रेजेंट फ्यूचर तो हमारे पास, हमारे बस में है, ठीक है, ये दोनों हमारे बस में, इसमें हिस्ट्री का कुछ लेना देना है नहीं। क्वेश्चन नंबर 6 था what helps us to find out the records of hunters, fishing folks etcetera. इसमें आपको बताना था कि जो हम ढूंढते हैं हंटर्स वगैरह, फिशिंग वगैरह, वो किस फील्ड में आता है। तो यह आपका आंसर होगा आर्कियोलॉजी। आर्कियोलॉजी के जरिए हम जानते हैं कि अच्छा हंटर्स वगैरह, फिशिंग फोक्स वगैरह जो हमें चीज़ें मिलती हैं खुदाई करने के बाद, ठीक है। तो ये आपका आंसर्स मैंने दे दिए। कल मैंने आपसे जो हिस्ट्री के छः क्वेश्चंस पूछे थे ncert की जो आपके mcq chapter 1 what where how and when के। तो अब हम चलते हैं अपना understanding diversity पे, उसके कुछ क्वेश्चंस हैं, शानदार क्वेश्चंस हैं, बेहतरीन क्वेश्चंस हैं, उसके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में फटाफट देने हैं। चलिए आप बताइए, अब understanding diversity के हम एक बार क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 बहुत सिंपल क्वेश्चन है एंड बहुत आसान क्वेश्चन है। The dash of country is its custom, religion, music and even dance, ठीक है। इस डैश में आपको इन चारों ऑप्शंस में से एक चीज फिट करनी है, आंसर दीजिएगा, ठीक है। बहुत ही मतलब the dash of country is its custom, religions, music and even dances, ठीक है। अब आपको इस डैश में फिल करना है। A race, B unity, C climate and D culture. Climate तो यहाँ आएगा नहीं, तो क्लाइमेट आपका छट गया, ठीक है।
अब आप बाकी तीन में से आपको डिसाइड करना है, कमेंट सेक्शन में आंसर लिखिएगा, थोड़ा सा हिंट दे दिया है, ठीक है। तो आपको आंसर लिखना है, ऑप्शंस आपके पास ये रहे क्वेश्चन नंबर वन का। अब चलिए क्वेश्चन नंबर टू हम देखते हैं। Everyone has the right to express their, ठीक है, हर किसी के पास अपने विचारों को एक्सप्रेस करने की क्या है, अच्छा बता दिया। Everyone has the right to express their opinions, B religions, C feelings and D languages. तो इसका आंसर देना है, मैंने बात ही बात क्वेश्चन पूछने में ही इसका आंसर दे दिया आपको। चलिए कोई बात नहीं, फिर भी आप अटेम्प्ट कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा ओपिनियंस, रिलीजन्स, फीलिंग, लैंग्वेजेस, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा इस क्वेश्चन के लिए। थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पे, which is the major product grown in the Kerala. एक यहाँ पे छोटा सा अकाउंट दे रखा था केरला के बारे में, तो वो क्वेश्चन मैंने डाला है यहाँ पे, आप बताइएगा जिसने चैप्टर पढ़ा होगा। Which is the major product grown in Kerala. Kerala में मुख्यतः जो कौन सा प्रोडक्ट है जो ग्रो किया जाता था? Cotton, spices like cloves, wool और या मैज। ये आपके चार ऑप्शन है ए बी सी डी, इनमें से एक ऑप्शन करेक्ट है और बाकी तीन गलत हैं। तो कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए, इसका भी दीजिए। यार यार अटेम्प्ट करा करिए, क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करिएगा ना तो ये आपको लग रहा होगा वो क्या बचकाने से क्वेश्चन है, कितने छोटे क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। हमने याद कीजिए जब हम एनसीईआरटी की हमने जब सीरीज शुरू की थी class 6 की, कितने सिंपल चैप्टर्स थे, धीरे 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 जाते जाते एक टाइम पे ऐसे आया कि मतलब इतने बड़े बड़े चैप्टर्स हो गए, लॉन्ग वीडियोस होगी, कई वीडियोस में मेरे को पार्ट्स बनाने पड़े, तो मतलब डिफिकल्टी लेवल था तभी तो पार्ट्स थे, नहीं तो छोटे मोटे चैप्टर्स जो आपके बीस पच्चीस मिनट में हो जा रहे थे, तो ये वो वाले चैप्टर्स थे। अब वो टाइम नहीं आएगा जब आगे क्लासेस की आपकी एनसीईआरटी के एमसीक्यूज में लाऊंगा तो उसमें बड़े क्वेश्चंस होंगे, ये छुटमुट छुटमुट क्वेश्चंस नहीं होंगे। बाकी के क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं, आप कीजिएगा अटेम्प्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, who wrote travelogue in which the writer describe the lives of Muslims. ठीक है, ट्रेवलॉग किसने लिखी थी जिसमें लाइफ्स बताई गई थी, किसकी लाइफ्स एक्सप्लेन की गई थी, मुस्लिम्स की लाइफ्स वगैरह बताई गई थी। तो यह आपके ऑप्शन है A Jawaharlal Nehru, B Indira Gandhi, C Marco Polo and D Ibn Battuta Battuta. ठीक है, तो इन चारों ऑप्शंस में से एक ऑप्शन सही है, बताइए कमेंट सेक्शन में आंसर क्या होगा इसका। अब क्वेश्चन नंबर फाइव आपका बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, बहुत। Who wrote Discovery of India? Discovery of India किसने लिखी थी, जो ये किताब थी डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी थी, who wrote Discovery of India? तो आंसर्स बताने हैं आपको कमेंट सेक्शन में, ऑप्शंस मैं आपको बताता हूँ। A Indira Gandhi, B Jawaharlal Nehru, C doctor A P J Abdul Kalam sir and D Mahatma Gandhi. ठीक है, तो ये चार आपके ऑप्शंस हैं, चारों में से एक ऑप्शन सही है। कमेंट सेक्शन में आंसर लीजिए। सिंपल क्वेश्चन लग रहा है पर जानना ज़रूरी है आपके लिए कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया आखिर लिखी किसने थी, तो आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। जो बच्चा करेक्ट आंसर देगा, जिसने सारे क्वेश्चंस करेक्ट आंसर दिए हो उसका नाम, नाम लिया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 देखिएगा तो ये आपसे क्या कहता है, we should all tell that we are one despite of all dash. ठीक है, we should all, uh, tell that we are one. ठीक है, हम सब कहते हैं कि हम सब एक हैं डिस्पाइट ऑफ ऑल, बाकी सबको अगर दरकिनार कीजिएगा तो यहाँ पे आपके ऑप्शंस हैं A similarities, B beliefs, C differences and D thinking. Answer दीजिएगा कमेंट सेक्शन में इसका भी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7, सर्वधर्म संभव इज रिलेटेड टू। ठीक है, जो आपका ये सर्वधर्म संभव ये जो टर्म है ये किससे रिलेट करता है आपका, बहुत ही मतलब ये थोड़ा आपका दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन है, इसको अटेम्प्ट कीजिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी होते हैं, ऐसा नहीं होता कि सारे क्वेश्चंस आपको आसान मिल जाएंगे, कुछ तो टफ होते ही है ना। तो ये बताइए जो आपका टर्म, ये जो चीज़ है सर्वधर्म संभव, ये किससे रिलेटेड करता है? एक कल्चरल Diversity, ठीक है, आपको बताना है सर्वधर्म संभव ये किससे रिलेट करता है, A cultural diversity, B climate diversity, C religious diversity या डी रेशियल Diversity. आंसर देना है आपको, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए फटाफट। एंड लास्ट, ये भी थोड़ा टफ क्वेश्चन है, दिमाग लगाइए, व्हाट इज इनइक्वालिटी। ठीक है, वैसे तो उतना टफ में नहीं है, ठीक है। व्हाट इज इनइक्वालिटी क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर 8, लास्ट क्वेश्चन है। A a point और way in which people differ, ठीक है। B difference among people in which, in ways like looks, fashion etcetera, ठीक है। C when things are not equal in terms of size and shape, and D when people does not have the equal resources और अपॉर्चुनिटीज। तो ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको दिमाग लगाना है थोड़ा सा। इनइक्वालिटी क्या है बताना है आपको, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा, इन चारों ऑप्शन में से एक सही है आपका। खत्म, इतनी ही क्वेश्चन थे, 8 क्वेश्चन थे, फटाफट अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। अटेम्प्ट करना बहुत जरूरी है, अटेम्प्ट नहीं कीजिएगा तो मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। क्वेश्चंस अटेम्प्ट कीजिए और इसके जो आंसर्स होंगे मैं आपको कल बताऊंगा। कल आपको जैसे पता है कि मैं ncert के mcq सीरीज हम, अ, MCQs हम कल नहीं करेंगे, मंडे टू वेडनेसडे ही चलता है। तो आपके 3 टॉपिक्स हो गए, 3 नेक्स्ट वीक होंगे, एंड थर्सडे टू आपकी सैटरडे अब चलेगी World Geography. तो World Geography का जो कल लेक्चर होगा उससे पहले मैं आपको इसके आंसर्स बता दूंगा, तो ज़्यादा दिक्कत की बात है नहीं, ठीक है। फटाफट अपने आंसर्स लिखिए, कमेंट सेक्शन में लिखिए, वेट नहीं करना है, वेट करना बहुत गलत बात होती है। वीडियो देख रहे हैं, लेक्चर देख रहे हैं, लिखिए आंसर, अपने आंसर्स बताइए, मैं भी देखना चाहूँगा कि आप इतने सिंपल क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर पा रहे हैं कि नहीं। मतलब ये होता है ना कि तूफान से पहले, अभी छोटा मोटा तूफान से पहले की शांति है, थोड़ा सा मतलब धीरे धीरे क्वेश्चन चल रहे हैं हल्के हल्के। बाद की क्लासेस में अगर जैसे जैसे ncert में हम आगे बढ़ेंगे, मतलब तूफान आ जाएगा, फिर तो एकदम अंबार लग जाएगा टफ क्वेश्चंस का। तो वो हैंडल आप कर पाते हैं नहीं कर पाते, उसकी शुरुआत यहीं से होगी।
तो दोस्तों बस यही था आज का आपका वीडियो ncert की जो हमने एमसीक्यू की Understanding Diversity की, ठीक है। और एक चीज़ अपनी तरफ से मैं पूछना चाहूँगा, डाइवर्सिटी की अगर ट्रू मीनिंग मैं पूछूं, मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था अपने सिक्स की जब मैं ncert करा रहा था, डाइवर्सिटी की अगर मैं ट्रू मीनिंग पूछूं तो वो क्या होगी? आप कमेंट सेक्शन में आंसर लिखिए कि ट्रू मीनिंग, किताबी भाषा नहीं, अपनी भाषा जो आपको डाइवर्सिटी लगती है कि हाँ ये डाइवर्सिटी, आपके व्यू पॉइंट्स जानना चाहता हूँ, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, आंसर लिखिएगा, अपने व्यूज़ बताइएगा, ठीक है। तो दोस्तों बस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं यार। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Knowledge Castle को सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट दीजिएगा, थोड़ी सी हेल्प कीजिएगा, बाकी तो हम फिर ग्रो करेंगे अगर आपकी मदद मिल जाए तो। वही है ना, सबका साथ सबका विकास, आपका साथ मिलेगा और हम सब आगे बढ़ेंगे। <laughs> विश्वास भी चाहिए, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास। <laughs> तो बस यही था आपका चैप्टर खत्म, सॉरी एमसीक्यू खत्म, आंसर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video lecture. God bless you all. Jai Hind.